अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज एक बहुत ही मज़ेदार सी recipe बन रही है जिसका नाम है स्नीकर Clusters और इसको बनाना बहुत ही आसान है, झटपट बनने वाली recipe है। मैंने यहाँ पे कुकिंग chocolate और डेयरी मिल्क केक ले ली है और इसको बिल्कुल बारीक बारीक सा चॉप कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में। और इसके बाद इसको डबल बॉयलर में हम करेंगे 10 से 15 मिनट के लिए मेल्ट, थोड़ा सा दूध डाल के। आप इसको माइक्रोवेव भी कर सकते हैं 30 से 40 सेकंड में, जब तक आपकी chocolate बिल्कुल मेल्ट ना हो जाए। अच्छा, दूध मैंने इसलिए डाला था कि थोड़ी सी chocolate ना मेल्ट होने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैंने 2 से 3 चमचे इसके अंदर दूध भी ऐड कर दिया था। अगर ज़रूरी हो तो आप ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ बिना दूध के भी chocolate अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। ठीक, उसके अलावा मैंने यहाँ पे थोड़ी सी PEANUTS ले ली हैं और PEANUTS को मैं हल्का सा रोस्ट करूँगी, बिल्कुल धीमी धीमी सी इसमें से महक उठने लगे और ये रोस्ट हो जाए। इसको बस इतना ही रोस्ट करना है और रोस्ट करने के बाद एक प्लेट में इसको निकाल के रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लेना है। Recipe बहुत ही मज़ेदार है, इसको एंड तक देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा विद द बेल आइकन, ताकि हम रहें साथ साथ। तो यहाँ पे PEANUTS रोस्ट रोस्ट हो चुकी हैं और रोस्ट होने के बाद इसको मैं निकालूंगी प्लेट में और इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा कर लूँगी। और फिर नेक्स्ट स्टेप हम इसका करेंगे। एक बेकिंग ट्रे ली है मैंने, इसके ऊपर पार्चमेंट पेपर में आराम से, कोई ग्रीस नहीं किया है, कुछ नहीं किया है, बस पार्चमेंट पेपर या बटर पेपर इसके ऊपर फैला देंगे। और उसके बाद जो हमारे पास मेल्टेड chocolate है, उस मेल्टेड chocolate की एक एक स्पून के बराबर क्वांटिटी में हम सर्कल्स में इसके ऊपर ड्रॉप करते जाएंगे थोड़े थोड़े गैप के साथ। अच्छा, इसमें मैंने एक chocolate लिया था, पूरा बार लिया था chocolate का, डेयरी मिल्क का, और एक कुकिंग chocolate का लिया था। तो मेरे 10 से 12 इसके अंदर chocolate clusters बने हैं। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से अप एंड डाउन कर सकते हैं, थोड़े थोड़े फासले से कि बिल्कुल भी चिपके नहीं। उसके बाद इसके ऊपर रोस्टेड PEANUTS हमें लगाने हैं, आपकी अपनी मर्जी है, आपको कितना पसंद है उस हिसाब से आप इसके ऊपर ड्रॉप कीजिए PEANUTS को। और जब सारे PEANUTS लग जाएंगे अच्छे तरीके से तो इसको हम 15 मिनट्स के लिए करेंगे फ्रीज़र में ठंडा, ठीक है। और आप ये देखिएगा कि 15 से 20 मिनट्स में आराम से ये बिल्कुल सेटल डाउन हो जाते हैं, बहुत मज़ेदार बनते हैं। इट्स हेवन हेवन dessert है, आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इतना झटपट बनने वाला और मज़ेदार dessert के मज़ा आ जाए खा के बच्चों और बड़ों सबको।
बस यहाँ पे 15 मिनट्स के बाद मैंने निकाले थे, ये सेट हो चुका है। इसके ऊपर मैं CARAMEL SAUCE को पोर कर रही हूँ। जितना आपको चाहिए आप उस हिसाब से पोर करें। जैसे Snackers में कैरमल होता है, सॉस होता है, इसका स्पेशलिटी है। तो बस यहाँ पे एक CARAMEL SAUCE मैंने ऊपर से डाला है और मज़ेदार से एक chocolate caramel clusters हमारे तैयार हैं। इसको ज़रूर ट्राई करें। Recipe अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसी अच्छी अच्छी recipes के लिए, छोटी मोटी मज़ेदार सी recipes के लिए मेरे साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपना बहुत ढेर सारा ख्याल रखें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।